स्वागत है आपका Shivamkiganit में। अगर आप UP Police की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए UP Special की क्लास लेकर आए, जिसका ये पार्ट नंबर छः है। अगर आपने इससे पहले के क्लासेस नहीं देखी तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो आइए क्लास शुरू करते हैं। uttar pradesh की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो uttar pradesh की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो देखिए uttar pradesh की जो सबसे बड़ी नदी है वो है गंगा नदी। कौन सी नदी है? तो ये uttar pradesh की है जो सबसे बड़ी नदी, ये गंगा नदी है। गंगा नदी की जो लंबाई है ये है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर। तो ये गंगा नदी की जो लंबाई है ये पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, जबकि uttar pradesh में ही गंग, uttar pradesh में ही इस गंगा नदी की जो लंबाई है वो चौदह सौ पचास किलोमीटर, यानी कि पच्चीस सौ पचास पच्चीस किलोमीटर में चौदह सौ पचास किलोमीटर गंगा नदी uttar pradesh में ही है, बहती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? तो uttar pradesh में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में? लघु उद्योग का मतलब जो छोटे छोटे उद्योग होते हैं वो uttar pradesh के सबसे अधिक किस नगर में है? तो ये जो सबसे लघु लघु उद्योग है ये है uttar pradesh के आगरा में सबसे ज्यादा लघु उद्योग है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में किसान मित्र योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो uttar pradesh में किसान मित्र योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो uttar pradesh में किसान मित्र योजना की ये जो शुरुआत हुई थी ये हुई थी अठारह जून सन दो हज़ार दो को हुई थी। तो uttar pradesh में किसान मित्र योजना की शुरुआत अठारह जून सन दो हज़ार दो को हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है ये। तो उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है हमारा इलाहाबाद में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो ये इलाहाबाद में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ पर है और कब स्थापित किया गया था? तो uttar pradesh का जो प्रथम विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर है और ये इसे कब स्थापित किया गया था? तो जो uttar pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय ये है इलाहाबाद में। कहाँ पर है ये? तो uttar pradesh का जो प्रथम विश्वविद्यालय है ये इलाहाबाद में है और इसको स्थापित किया गया था। तो uttar pradesh में इलाहाबाद प्रथम विश्वविद्यालय को स्थापित किया गया था इलाहाबाद में। ये स्थापित किया गया था तेईस सितंबर सन अठारह सौ तेईस सितंबर सन अठारह सौ सत्तासी में इसे स्थापित किया गया था। तो प्रथम विश्वविद्यालय को जो स्थापित किया गया था uttar pradesh में वो तेईस सितंबर सन अठारह सौ सत्तासी को किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकाशक कौन थे? तो uttar pradesh के प्रथम दैनिक अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रथम प्रकाशक कौन थे? तो इनके प्रकाशक जो थे वो थे पंडित मदन मोहन मालवीय जी थे। कौन थे? तो ये पंडित मदन मोहन मालवीय जी थे जो उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकाशक थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। तो उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कहाँ पर है? तो इन दोनों का जो प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है वो है कौशाम्बी में बना हुआ है। कहाँ पर बना है? तो ये उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल जो है ये कौशाम्बी में बना हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के समसपुर पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में समसपुर पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? तो ये जो स्थित है ये रायबरेली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो ये जो समसपुर पक्षी विहार है ये रायबरेली में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या वाली है? तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो जो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति निवास करती है वो है थारू जनजाति। ये थारू जो जनजाति है ये उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक निवास करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र अवस्थित है। तो उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में जो उर्दू प्रशिक्षण अनुसंधान केंद्र है ये स्थित है लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण अनुसंधान केंद्र लखनऊ में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी हॉकी से संबंधित है? तो उत्तर प्रदेश का ये कौन सा खिलाड़ी है जो हॉकी से संबंधित है? तो हॉकी से संबंधित जो खिलाड़ी है वो है जमुना लाल शर्मा को। तो ये जो जमुना लाल शर्मा है उत्तर प्रदेश में हॉकी से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान किस स्थान पर है? तो उत्तर प्रदेश में संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान किस स्थान पर बना हुआ है? तो ये बना हुआ है लखनऊ में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है? तो उत्तर प्रदेश में संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान ये लखनऊ में बना हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो ये जो भारत का पहला केंद्रीय कारागार था ये उत्तर प्रदेश में आगरा में सन 1846 में स्थापित किया गया था। तो उत्तर प्रदेश में पहला केंद्रीय कारागार आगरा में सन 1846 में स्थापित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो ये उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की जो स्थापना की गई थी ये की गई थी 1944 में। कब की गई थी? तो ये की गई थी जनवरी सन 1944 में की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
uttar pradesh में मत्स्य पालन का शुभारंभ कब की गई थी? तो uttar pradesh में जो मत्स्य पालन का शुभारंभ है ये कब किया गया था? तो uttar pradesh में मत्स्य पालन का जो शुभारंभ किया गया था ये किया गया था सन 1944 में किया गया था। कब किया गया था? तो uttar pradesh में मत्स्य पालन का जो शुभारंभ किया गया था ये किया गया था सन 1944 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला uttar pradesh के किस शहर में लगता है? तो विश्व का सबसे जो बड़ा कुंभ मेला है वो किस शहर में लगता है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा कुंभ मेला है वो लगता है इलाहाबाद में लगता है। तो विश्व का जो सबसे बड़ा कुंभ मेला है वो इलाहाबाद शहर में लगता है। कुंभ मेला जो है वो केवल चार कुंभ मेला, कुल चार कुल कुंभ मेला लगते हैं। पर जब एक जगह कुंभ मेला लगने के बाद दूसरा उसी जगह पर जब कुंभ मेला लगेगा तो वो तो पूरे बारह साल बाद लगेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई थी? तो uttar pradesh में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई थी? तो uttar pradesh में जो लोक आयोग की नियुक्ति की गई थी ये की गई थी 14 सितंबर सन 1977 में की गई थी। तो uttar pradesh में लोक आयुक्त की नियुक्ति की गई थी ये की गई थी 14 सितंबर सन 1977 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में प्रथम विश्वविद्यालय कहाँ पर और कब स्थापित किया गया था? तो uttar pradesh में प्रथम जो विश्वविद्यालय ये कहाँ पर और कब स्थापित किया गया था? तो ये जो प्रथम विश्वविद्यालय uttar pradesh में ये इलाहाबाद में स्थापित किया गया था। कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो प्रथम विश्वविद्यालय जो था ये इलाहाबाद में स्थापित किया गया था। और कब किया गया था? तो ये किया गया था सन अठारह सौ सत्तासी में किया गया था। ये तो, तो प्रथम विश्वविद्यालय इलाहाबाद में स्थापित किया गया था और सन अठारह सौ सत्तासी में स्थापित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का uttar pradesh में तीसरा बड़ा स्थान है? तो ऐसा कौन सा धार्मिक समुदाय है जिसका uttar pradesh में सबसे बड़ा तीसरा स्थान है? तो कौन सा कौन सा धार्मिक समुदाय है? तो वो जो धार्मिक समुदाय है वो है सिख समुदाय। कौन सा धार्मिक समुदाय है? तो ये जो सिख समुदाय है ये uttar pradesh में सबसे बड़ा तीसरा धार्मिक समुदाय है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में भारत का कला भवन स्थित है। तो uttar pradesh में भारत का जो कला भवन है वो कहाँ पर स्थित है? तो uttar pradesh में कला भवन जो ये स्थित है वाराणसी में स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है uttar pradesh में? तो ये जो कला भवन है ये वाराणसी में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा uttar pradesh का परंपरागत उद्योग है? तो इनमें से कौन सा है जो uttar pradesh का परंपरागत उद्योग है? तो परंपरागत जो उद्योग है uttar pradesh का वह है चीनी उद्योग। कौन सा उद्योग है? तो ये जो चीनी उद्योग है ये uttar pradesh का परंपरागत उद्योग है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। uttar pradesh में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है। तो uttar pradesh में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये जो uttar pradesh में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र है ये स्थित है uttar pradesh के लखनऊ में स्थित है। तो कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र जो है ये uttar pradesh के लखनऊ में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई है? तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई है? तो यूरेनियम के सीमित भंडार की जो ये खोज की गई उत्तर प्रदेश के ललितपुर में की गई है। तो सीमित भंडार की जो ये खोज की गई उत्तर प्रदेश में, ये ललितपुर में की गई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा? तो आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो ये देखिए, आंवले का जो सर्वाधिक उत्पादन करता है वो जिला है प्रतापगढ़ है। कौन सा जिला है? तो ये जो प्रतापगढ़ है वो आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। महर्षि की वाल्मीकि आश्रम कहाँ पर स्थित है? तो महर्षि वाल्मीकि आश्रम उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो ये जो महर्षि महर्षि वाल्मीकि आश्रम है ये उत्तर प्रदेश के बिठूर में स्थित है। ये कहाँ पर स्थित है? तो उत्तर प्रदेश के बिठूर में स्थित है, जो कि ये बिठूर है ये कानपुर में है। कहाँ पर है बिठूर? ये कानपुर में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो जो भारतीय दलहन शोध संस्थान है वह कहाँ पर है? तो ये जो भारतीय दलहन शोध संस्थान है ये है कानपुर में है। कहाँ पर है ये? तो भारतीय दलहन शोध संस्थान तो ये जो है कानपुर में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का मिर्जापुर नगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो उत्तर प्रदेश का जो मिर्जापुर नगर है वो किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो ये जो मिर्जापुर नगर है ये उत्तर प्रदेश के गंगा नदी के किनारे पर बसा हुआ है। तो गंगा नदी की जो लंबाई है वो 2525 किलोमीटर है। गंगा नदी की जो लंबाई है वो 2525 किलोमीटर है। और उत्तर प्रदेश में गंगा नदी की लंबाई कितनी है आप लोग कमेंट करके बताइएगा, अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को किस नदी, किस देश की सीमा से स्पर्श करती है? तो उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को कौन से देश की सीमा स्पर्श करती है? तो ये उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को ये सीमा स्पर्श करती है वो है नेपाल देश की सीमा जो है उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को स्पर्श करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। केन नदी उत्तर प्रदेश में किस नदी से आकार से मिलती है? तो जो केन नदी है उत्तर प्रदेश में किस नदी के आकार से मिलती है? तो ये जो मिलती है यमुना नदी के आकार से मिलती है। तो केन नदी जो है उत्तर प्रदेश में यमुना नदी के आकार से मिलती है। जो केन नदी है इसकी लंबाई है, केन नदी की जो लंबाई है वो है 427 किलोमीटर है। जो केन केन नदी की जो लंबाई है वो 427 किलोमीटर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के किस स्थान के निकट यमुना नदी से मिलती है? तो बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के किस स्थान के निकट यमुना नदी से मिलती है? तो ये कहाँ पर मिलती है? तो ये जो मिलती है हमीरपुर में मिलती है। कहाँ पर मिलती है? तो ये उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में है, जो बेतवा नदी यमुना नदी के निकट मिलती है। तो आप लोगों का क्या स्कोर रहा है, आप लोग जल्दी से स्कोर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों की कितने सही हो रहे हैं, आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है।
अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी क्लासेस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।